क्या संदेज देना चाहते है टाइगर जेरामात। प्राकृतिक संसादन असीम संभावनाएं तो इसलिए हमारा आज का सभा का मतलब यहीं है कि यहां की जो खामियां उसको जागर करना और यहां की जनपरत्नियों को बकैदा सवाल करना कि आप समयधानिक सक्तियों में होते वे अगर इस राज्य के उत्थान के लिए अपने छ चुब से बदला होना चाहिए और यह को रमा बहुत सुन्दर चेत्र है यहां की सांसद्द माननियां अट पुर्णा में डम अंड का मतलब भोजन और निरामें नीर का मतलब जल होता है इन्हीं एक कम एक मतलब भोजन देने वाली और दूसरे का नाम है पानी पिनाने वाल लेकिन उसके बाजूद अगर कोड्रमा के लोग भुखे और प्यासे हैं तो जर्द परत्रिंगों पर सवाल बनता है राजी सरकार पर सवाल बनता है केंदर सरकार पर अबरक जिसके नाम से पुरा यह राज यह जीला देश में जाना जाता है और यहां अबरक का कारोबार रा सर मिल सके कि अबरक की खही नखए अबरक राजधानी के नाम से जाना जाता है यह हैं यह सुने मुख्यमंत्री चालू करते फिर उनके सरकार में बैठे जो लोग हैं विरोध करते हैं फाइनली यह समस्या बन जिखाने के बाद ही परसासन एक्कों होती है और फिर पकड़न और उनको पैसा नहीं जाने के खारण आज उसका प्रभाव आम व्यक्ति पर पढ़ रहा है इसलिए आप चाहिए कि आम व्यक्ति को भी अपनी आवाज को मजबती के साथ रखने के लिए सदन में अपने लोग चाहिए जो बात को रख सकते जादा अभी विदायकों के लिए बढ़ाने की जो मांग हो रही है और सब लोग मील के तो में एक साथ एक स्कूर में आ गए हैं लेकिन नियोजन निति पर क्यों एक साथ नहीं बोलते हैं बिलकुल सही का जैमेम बीजेपी कॉंग्रेस आज तू गड़बंधन कर चुकी है मिल चुकी है क्योंकि मुद्दा म बिधाय को खाना है इसलिए चारों मिल चुके हैं और चुपचा मजा ले रहे मलाई खा रहे तो मैं मनना है अब राज की युवाओं को भी सोचना चाहिए पोलिटिक्स के बारे में अगर वह नहीं सोचते हैं तो इसी पर खाली चुनाव में बोलेंगे बीजेपी की हम जम मंदी होगी है आपको बोकारों में चुनाव लड़ने के लिए बोला जा रहा है चैलेंज कर रहा है उस पर क्या बहुत बहुत कर रहे हैं और आप फिर मने पथर से ठोकर खिलाने की बात कर रहे हैं तो आप ऐसे बड़ी बड़ी पार्टियों से कैसे सामना कीजिए विचार धारा हिम्मात और वलिदान यह हमारे सबसे मजबूत तस्तंबे हम इनी के नातों से सामना करेंगे आप महिलाओं की समान की बात करते हैं लेकिन आप ही के जो समर्थक हैं वो अंबा परताद को अंबा का नहीं ने गलत बात है उसको बयान को रेखे एक मुहाबरा होता है मैं सबसे पहले चाहूंगा उसके बावजूद अगर माननी विधाईका को अगर ठेस पोचित हम चाहें करेंगे माननी अम्बा मेडम जी को अगर ठेस पोचात हम चाहेंगे क्योंकि हमारा पहला प्राथम यही रहा है ब्रेद बीमार विकलांग बच्चे महिलाओं का हम लोग व्यक्तिका तुरूप से कोई टिका टिपनी नहीं करेंगे शदेवादार करेंगे उनकी नितियों की चमा चाहेंगे अगर उनको ऐसा फिल हुआ तो मापी जाएंगे अगर आप पढ़ा है तो कुछ बताएंगे हम बात करेंगे टाइम कहा मिला जब से भी लाया देखिये रहे हैं आज को ड्रमा में है बार्रों बजे दू बजे रात घर पहुंचेंगे तीन बजे सूतेंगे आ दस बजे ऊठेंगे, एक बजे मुँ धूएंगे, जिन्दगी हम लोग आडС करता है ना दाक को सीमा होता है हम लोग समय को बदल दी है इसे बात को को मानेगा नहीं समय सुतने का होता है 11 बजे हम लोग सुतते है तीन बजे यह नि पुरा एक वो समय को जी बोजन करने का टाइम होता है साथ आट बजे हम लोग पाला बोजन एक बजे करते हैं तो प्लीज टाइम नहीं मिला है बदा आपी का अंदोरन का असर है जो भी सत्रा आया है उसमें बोला जा रहा है कि छात्रा अंदोरन करें उसे जेल में ठाल दिया जाएगा इसा ही कुछ मुझे लगता है तब लाइबरेरि से जाधा चात्रों की संग्या जेलों में होगी चात्र तो बोलेंगे आगर अगर आप गलत निती ले कर आएगे तो श्यक्तनी करेंगे